सभी स्टूडेंट्स का इस लेक्चर में स्वागत है। आज हम कक्षा नौ के साइंस की बुक का पहला चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम हमारे आसपास के पदार्थ है। चलिए हम इस चैप्टर को शुरू करते हैं। अपने चारों ओर नज़र दौड़ाने पर हमें विभिन्न प्रकार की वस्तुएँ नज़र आती हैं, जिनका आकार, आकृति और बनावट अलग-अलग होती हैं। इस विश्व में प्रत्येक वस्तु जिस सामग्री से बनी है उसे वैज्ञानिक ने, वैज्ञानिकों ने पदार्थ का नाम दिया। चलिए समझते हैं इसको। यहाँ पर आ, आ, कहा जा रहा है कि जो भी वस्तु है, जो हमारे आसपास में जितनी भी वस्तुएँ हैं जिनका आकार आकृति भले ही अलग-अलग है, बट जिन चीज़ों से वो बनी है उसको हमने क्या नाम दिया? पदार्थ। फॉर एग्जाम्पल, एक साइकिल है। साइकिल में आ, क्या यूज किया गया? मान लीजिए हमने साइकिल में यूज़ किया है लोहे को, तो आयरन क्या है? आयरन से बनी है साइकिल। डैट मीन्स जो आयरन है, लोहा है, वो हमारा एक पदार्थ है। ठीक है, आगे देखते हैं। जिस हवा में हम सांस लेते हैं, जो भोजन हम खाते हैं, पत्थर, बादल, तारे, पौधे एवं पशु, यहाँ तक कि पानी की एक बूंद या रेत का एक कण, ये सभी पदार्थ में शामिल किए जाते हैं। ठीक है, आगे लिखा है कि ध्यान देने योग्य बात यह है कि ऊपर लिखी सभी वस्तुएँ, जो भी हम ये अभी हमने पढ़ा है, सभी वस्तुओं का द्रव्यमान होता है। ठीक है, और ये कुछ स्थान घेरती है। मान लीजिए मैं एग्जांपल लेना चाहूँगा कुर्सी। अगर हम कुर्सी को कहीं रखते हैं तो कुर्सी को एक स्पेस घेरती है, एक जगह को घेरती है, उसी जगह को आयतन कहा जाता है। ठीक है, और अगले पैराग्राफ में आप लोग पढ़ेंगे कि प्राचीन काल से ही मनुष्य अपने आसपास को आसपास को समझने का प्रयास कर, करता रहा है। और भारत के प्राचीन दार्शनिकों ने पदार्थ को पांच मूल तत्वों में वर्गीकृत किया है, जिन्हें पंच तत्व कहा गया है। इसको समझने वाले समझेंगे बेटा कि पंच तत्व, आपने कई बार सुना होगा कि पंच तत्व से हमारा शरीर बना है। ठीक है, सो प्राचीन दार्शनिक, हमारे जो पहले दार्शनिक थे, उन लोगों ने क्या किया कि आ, जो ये पदार्थ हैं इनको आ, पांच भागों में बांट दिया, जिनके नाम आगे लिखे हैं, आ, जैसे पृथ्वी, आ, पृथ्वी, वायु, अग्नि, जल और आकाश। उनके अनुसार इन्हीं पांच तत्वों से सभी वस्तुएं बनी हैं, चाहे वो सजीव हो या फिर निर्जीव।
उस समय जो यूनान के दार्शनिक थे उन लोगों ने भी पदार्थ को इसी प्रकार वर्गीकृत किया था। किस प्रकार से? पंचतत्व, जैसे कि भारत के दार्शनिकों ने किया था, उसी प्रकार यूनान के दार्शनिकों ने भी पृथ्वी, वायु, अग्नि, जल और आकाश, इस प्रकार से पांच तत्वों को वर्गीकृत किया था। सो आगे देखिए लिखा है कि इस अध्याय में वेट, आधुनिक वैज्ञानिकों ने पदार्थ के को भौतिक गुणधर्म एवं रासायनिक प्रकृति के आधार पर दो भागों में बांटा है। तो इस अध्याय में जो हम पढ़ेंगे, भौतिक गुणों के आधार पर पदार्थ के बारे में ज्ञान हासिल करेंगे और पदार्थ के जो रासायनिक पहलू हैं उसको हम अगले पाठ में पढ़ेंगे। चलिए आगे हम हेडिंग पे जाते हैं, पदार्थ के भौतिक स्वरूप, इस पे ध्यान देते हैं बेटा। सो बहुत समय पहले तक पदार्थ की प्रकृति के बारे में दो विचारधाराएं थी। एक विचारधारा यह था कि जो लकड़ी के जो पदार्थ है वो लकड़ी के टुकड़े की तरह सतत है, वो एकदम लाइक लकड़ी के टुकड़े की तरह है, एकदम सतत, कि उसके अंदर स्पेस नहीं है, जगह नहीं है। लेकिन कुछ लोगों का विचार, कुछ लोगों की विचारधारा थी, उनका ये मानना था कि पदार्थ रेत की तरह, रेत की तरह के कणों से मिलकर बना है। ठीक है, कुछ क्रियाकलाप आगे दिए गए हैं, उसके जरिए से हम समझेंगे और उन क्रियाकलापों को आपके इस चैप्टर के पार्ट टू में आप लोग देख सकते हैं। आइए देख। Thank you so much for listening me, God bless you.